अभिमन्यु मूवीज़ देखने वाले सारे दर्शकों को संदीप सिंह बडाला की राम राम और हाथ जोड़ के नमस्ते। जैसे कि आप लोग देख रहे हो, आज मैं बिल्कुल अकेला हूँ। ना तो हमारे साथ कोई नया चेहरा है, ना तो कोई सरपंच है, ना कोई सरपंची उम्मीदवार है, ना कोई जिला पार्षद का है, ना कोई मेंबर है। मेरा अकेले सामने आने का सिर्फ एक ही मोटिव है कि जैसे कि मैं वीडियो बनाता हूँ, सरपंच की वीडियो लेके आता हूँ, कोई भी प्रॉब्लम लेके आता हूँ, तो आप लोग उसके ऊपर ना तो कोई कमेंट कर रहे हैं ज़्यादा, ना आप लोगों की तरफ से कोई रुझान आ रहा है। सिर्फ इतनी मेहनत मैं क्यों कर रहा हूँ? आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, ताकि आप लोग एक सही निर्णय ले सकें और नई वीडियो बनाने के लिए भी कोई मोटिव आप लोग हमें दें। और एक मुद्दा और चल रहा है गांव के अंदर, जो हमारे कन्या पाठशाला है उसके बाजू में खत्तियाँ डाली हुई हैं जैसे कि लोगों ने। तो आज सुबह मुझे स्कूल की तरफ से फ़ोन आया था और जैसे कि मैं स्कूल के अंदर गया तो वहाँ पर टीचरों का एक ही बात कहना था कि जो भी खत्तियाँ वहाँ पे डाली हुई हैं लोगों ने, उनको हटाया जाए, क्योंकि ना तो वहाँ बच्चे पढ़ पा रहे हैं और बारिश होने के बाद तो वहाँ पे बच्चे बैठ ही नहीं पाते जिन क्लासों के साइड में वो खत्तियाँ लगी हुई हैं। एक बात और निकल के आई थी, जैसे कि जब मैं सुबह स्कूल में था, कि हमारे कन्या पाठशाला के अंदर टीचर्स की बहुत बड़ी कमी है। ना तो मैथ का टीचर है, ना हिंदी का टीचर है, ना एसएस का टीचर है। जो हिंदी का टीचर है, जैसे कि स्कूल के अंदर आठ पीरियड लगते हैं, दसवीं कक्षा तक वह स्कूल है, लेकिन जो हिंदी के टीचर हैं वह कितनी कक्षा को पढ़ा सकते हैं, ये एक सोचने का विषय है। तो मैं ग्रामवासियों से निवेदन करता हूँ कि इन बातों पर गांव जोर दे, क्योंकि आपके बच्चे ही उस स्कूल में पढ़ रहे हैं फ़िलहाल, कोई बाहर से तो आ नहीं रहा है वहाँ पे। और एक बहुत बड़ी बात है जो सोचने की है, जो हमारा हाई स्कूल बॉयज़ स्कूल है जो उसके अंदर कुल सत्तर बच्चे ही फ़िलहाल पढ़ रहे हैं। जैसे कि आज मैं बॉयज़ स्कूल के अंदर भी गया था, वहाँ पे जाने के बाद मुझे पता चला कि कुल में सात टीचर ही हैं स्कूल के अंदर और बच्चों का भी कुछ ज़्यादा रुझान नहीं था वहाँ पे। सत्तर बच्चे साठ टीचर, यहाँ पे भी टीचर्स की कमी थी कि यहाँ भी मैथ का टीचर नहीं था फ़िलहाल। तो इस विषय में गांव वासियों को सोचना पड़ेगा। दूसरी बात आती है जी खेलों की। जैसे कि आप मेरे सरपंच उम्मीदवारों के इंटरव्यू देखते हो, उसके अंदर मैं दो मुद्दे हमेशा उठाता हूँ, एक पानी का और एक बच्चों के लिए स्टेडियम हो। मैं ये नहीं कहता कि स्टेडियम ही आए, लेकिन बच्चों के खेलने के लिए जहाँ भी जगह है गाँव वासियों के पास, जहाँ पर बच्चे खेलते हैं, उस ट्रैक को ठीक करवाना चाहिए गाँव को। क्या हमारा गाँव इतना भी सक्षम नहीं है जहाँ हमारे बच्चे प्रैक्टिस करते हैं, वहाँ पर आज पानी भरा हुआ है। जैसे कि आज मैं स्कूल में गया था, वहाँ पर पूरा का पूरा पानी भरा हुआ था। स्टेडियम जो एक ग्राउंड था, उस ग्राउंड के अंदर पूरा पानी भरा हुआ है, बच्चे वहाँ खेल नहीं सकते। सोचना आपने है, सरपंच भी आपने ही बनाना है, तो सोच समझ कर फैसले लें। जो भी आपके फैसले हैं अच्छे ही होंगे, लेकिन सोचें ज़रूर। आज दिन में एक बात और निकल के आई थी कि पचास लाख रुपए हम देते हैं, हमें सरपंच बनाया जाए। तो गांव के अंदर जो उम्मीदवार खड़े हैं फ़िलहाल, सभी बढ़िया हैं, अच्छे हैं। किसी की तरफ से भी कोई डोनेशन का नाम या कोई अमाउंट निकल के नहीं आया बाहर। तो मैं ये उन भाइयों से अपील करना चाहता हूँ कि इस बात पर ज़्यादा गौर ना किया जाए और शांतिपूर्व हमारे इलेक्शन हो जाए। और आप लोग भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं कि हमें किसकी वीडियो बनानी चाहिए, क्या-क्या उनसे सवाल पूछने चाहिए। मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ, आपका कमेंट सेक्शन मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ़िलहाल, क्योंकि मैं अभी नया उभरता हुआ इंसान हूँ। मैं अभी यूट्यूब के ऊपर काम कर रहा हूँ, जैसे कि मेरा पेज है, चैनल है, तो मुझे इतना नॉलेज नहीं है, लेकिन धीरे-धीरे टाइम लगता है, सब कुछ आदमी सीख जाता है। अभिमन्यु मूवीज़ देखने वाले सारे दर्शकों को एक बार फिर संदीप सिंह बडाला की राम राम और हाथ जोड़कर नमस्ते।